दोस्तों, अगर आप railway exam NTPC plus group D exam की तैयारी कर रहे हैं तो ये स्पेशल बुक ये आपके लिए है। और स्पेशल क्यों है दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ। इसमें फुल सिलेबस वाइज जो है कंटेंट पूरा कवर किया गया है। इसमें 4000 प्लस क्वेश्चन आंसर आपको मिलते हैं, वन लाइनर क्वेश्चन मिलेंगे, साथ में आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिलेंगे। इसमें सोल्यूशन के साथ दिया गया, ट्रिक के साथ। सबसे बड़ी बात दोस्तों, इसमें आपको फ्री मॉक टेस्ट दिया गया, ट्वेंटी से टेस्ट इसमें दिया गया है। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी पिछले वर्षों में जो पूछे गए railway exam में, वो भी इसमें शामिल किया गया है। और दोस्तों, इसमें खास ये है कि मात्र थर्टी फाइव रुपीज़ की बुक है। ये ऑफर चल रहा है कुछ दिनों के लिए। आप हमारे सब्सक्राइबर हैं, online study point subscriber के लिए बुक वैसे सिक्सटी रुपीज़ की थी, लेकिन आपके लिए थर्टी फाइव रुपीज़ की है। थर्टी फाइव रुपीज़ में इतना अच्छा कंटेंट दोस्तों आपको कोई प्रोवाइड नहीं करेगा, इसलिए आप इस बुक को ज़रूर परचेज़ कर लें। परचेज़ कैसे करेंगे, इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। और ये बुक आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगी, तो आपको जो भी लैंग्वेज रहे वो आप देख सकते हैं। हिंदी प्लस इंग्लिश में काफ़ी अच्छी बुक है, कम प्राइस में आपको इतना अच्छा कंटेंट मिल रहा है, आप ज़रूर परचेज कर लें। किसी तरह क्वेरी है आपको तो उस, आपको इसका मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर भी मिल जाएगा, उस नंबर पे भी आप कॉल करके क्वेरीज को अपना पूछ सकते हैं, ठीक है। Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए करेन्ट अफेयर्स का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, प्रमुख नियुक्तियां जितने भी इंपॉर्टेंट appointment हुए हैं 2018-19 में, सारे इस वीडियो में कवर करेंगे। ये दोस्तों एक ऐसा टॉपिक है जो हर एग्जाम में पूछा जाता है। अभी विशेषकर जो NTPC group D exam होने वाला railway का, उसके अलावा SSC, बैंक, railway exam, सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक। आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देख लें। और यदि अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया, चैनल को Subscribe जरूर कर लें दोस्तों, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आपको ऐसे ही एग्जाम से रिलेटेड चैनल से नोटिफिकेशन मिलता रहे, ठीक है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं, बहुत ध्यान से देखिए। पहला क्वेश्चन है हमारा, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र यानी बार्क का नया निदेशक कि कौन बनाया गया, किसे बनाया गया है? Bhabha atomic research centre, Bhabha परमाणु अनुसंधान केंद्र का नया निदेशक दोस्तों बनाया गया है डॉक्टर ए के मोहंती को, ठीक है। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे बार्क की बात हो रही है, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के बारे में आपको बता दें। इसकी स्थापना कब हुई थी, पूछ लेता है एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन। तो इसकी स्थापना हुई थी दोस्तों 3 जनवरी 1954 में, ठीक है। 1954 में इसकी स्थापना हुई थी। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? ट्रॉम्बे मुंबई, ठीक है, ट्रॉम्बे मुंबई महाराष्ट्र में है। और अनिल कुमार मोहंती, ए के मोहंती, अनिल कुमार मोहंती नए इसके जो है निदेशक बनाए गए हैं, ठीक है। तो इतने आप फैक्ट याद रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, ठीक है। चलिए फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, किसे विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ के नए प्रभाग का मुख्य वैज्ञानिक नियुक्त किया गया है?
तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सौम्या स्वामीनाथन, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने सौम्या स्वामीनाथन को मुख्य वैज्ञानिक रूप में नियुक्त किया, जो नए विभाजन का नेतृत्व करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे बात हो रही है डब्ल्यू एच ओ की, यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की। इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए आप याद रखेंगे। डब्ल्यू एच ओ दोस्तों इसकी स्थापना कब हुई थी, ये स्थापना पूछ लेता है एग्जाम में, सात अप्रैल 1948 में, ठीक है। सात अप्रैल को ही प्रतिवर्ष विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है, ठीक है। विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? सात अप्रैल को ही, इसी दिन स्थापना हुई थी डब्ल्यू एच ओ की। हेडक्वार्टर पूछता है, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर है। और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि डब्ल्यू एच ओ के वर्तमान में डायरेक्टर जनरल कौन है? डायरेक्टर जनरल तो वो है टेड्रोस, टेड्रोस एधानोम, ठीक है, टेड्रोस एधानोम वर्तमान में डब्ल्यू एच ओ के डायरेक्टर जनरल हैं। और जो है विश्व स्वास्थ्य संगठन ने सौम्या स्वामीनाथन को मुख्य वैज्ञानिक रूप में नियुक्त किया है, ठीक है, सौम्या स्वामीनाथन को मुख्य वैज्ञानिक के रूप में, ठीक है। तो इतने फैक्ट आप डब्ल्यू एच ओ से रिलेटेड याद रखेंगे। हेडक्वार्टर इसका जिनेवा में, स्थापना और वर्तमान में डायरेक्टर जनरल। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फिर। दोस्तों इसी तरह मैं हर क्वेश्चन में आपको एक्सप्लेनेशन करता हूं, तो आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, हर एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, स्किप ना करें। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम की नई गुडविल एम्बेसडर कौन है? यूएनडीपी, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम की नई गुडविल एम्बेसडर बनाया गया है पद्मा लक्ष्मी को, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों ये कौन है, आपको बता दें कि भारतीय अमेरिकी टेलीविज़न हस्ती और खाद्य विशेषज्ञ पद्मा लक्ष्मी को यूएनडीपी यानी यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम, इसका फुल फॉर्म याद रखेंगे यूएनडीपी का, यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम। अब इसकी स्थापना कब हुई थी यूएनडीपी की? 1965 में हुई थी, ठीक है, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। 1965 में इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, मुख्यालय कहाँ पे यूएनडीपी का? हेडक्वार्टर दोस्तों न्यूयॉर्क सिटी, ठीक है, न्यूयॉर्क सिटी में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। तो इतने फैक्ट आप याद रखेंगे। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम की नई गुडविल एम्बेसडर पद्मा लक्ष्मी को बनाया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ है हमारा। सौवां एटीपी खिताब जीतने वाले दुनिया के दूसरे टेनिस खिलाड़ी पुरुष वर्ग में कौन बन गए हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये दोस्तों। सौवां एटीपी खिताब जीतने वाले दुनिया के दूसरे टेनिस पुरुष वर्ग के खिलाड़ी बन गए रोजर फेडरर, ऑप्शन ए, ठीक है। दो मार्च को इन्होंने दुबई में यूनान के स्टेफानोस सिटसिपास को हराकर दुबई टेनिस चैंपियनशिप अपने नाम करने के साथ ही करियर का सौवां एकल खिताब जीत लिया है। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि सौ एकल खिताब जो जीतने वाले दुनिया के जो है दूसरे पुरुष खिलाड़ी बन गए हैं, ठीक है। और आपको बता दें कि जिमी कोनर्स के बाद, ठीक है, जिमी कोनर्स जो है फर्स्ट नंबर पर हैं, ठीक है, और ये एक सौ नौ खिताब जीते हैं, जबकि ये जो रोजर फेडरर हैं सौ एटीपी खिताब जीतने वाले दूसरे प्लेयर बन गए हैं ये। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये।
ए के सिंह, ठीक है, ए के सिंह। पंद्रहवें वित्त आयोग की स्थापना अध्यक्षता नवंबर 2017 में हुआ था। आपको बता दें कि देखिए वित्त आयोग के बारे में फाइनेंस कमीशन, देखिए दोस्तों जो पहला वित्त आयोग का गठन किया गया था पहली बार 22 नवंबर 1951 में किया गया था और पहले वित्त आयोग का अध्यक्ष इसको बनाया गया था। पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष थे के सी नियोगी, ठीक है, और वर्तमान में कौन है? एन के सिंह है, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे इतने फैक्ट। और वित्त आयोग की स्थापना दोस्तों भारतीय संविधान के आर्टिकल 280 के तहत भारत का राष्ट्रपति करता है पाँच वर्षों के लिए, ठीक है। आर्टिकल भी याद रखें 280 के तहत, 280 के तहत किया जाता है, ठीक है। चलिए तो वर्तमान क्या याद रखेंगे एन के सिंह। संयुक्त राष्ट्र में नए अमेरिकी राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा केली नाइट क्राफ्ट को, option B, Kelly Knight Craft को। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है, किसे 2018 के लिए गांधी शांति पुरस्कार दिया गया है? गांधी शांति पुरस्कार बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। योहेई ससाकावा को, ऑप्शन बी, ठीक है, योहेई ससाकावा को। किस पुरुष हॉकी खिलाड़ी को एशियन हॉकी फेडरेशन द्वारा 2018 player of the year award से सम्मानित किया गया है? मनप्रीत सिंह, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए भारतीय कैप्टन मनप्रीत सिंह को Asian hockey federation 2018 player of the year award से सम्मानित किया गया है और महिला टीम के स्ट्राइकर को rising player of the year से पुरस्कार सम्मानित किया गया है, ठीक है। महिला टीम के स्ट्राइकर लाल रेमसियामी को rising player of the year पुरस्कार मिला है, ठीक है। कौन संयुक्त राज्य अमेरिका में शीर्ष राजनयिक के रूप में नियुक्त सऊदी अरब की पहली महिला राजदूत हैं? Reema bint Bandar Al Saud, option D. देखिए दोस्तों सऊदी अरब ने अमेरिका में अपने राजदूत को बदल दिया है और सऊदी अरब ने अमेरिका में राजकुमारी रीमा बित बंदार को अपना पहला राजदूत नियुक्त किया है, ठीक है। और राजकुमारी सऊदी की पहली महिला राजदूत हैं। और बता दें कि वो राजकुमार खालिद बिन सलमान की जगह लेंगी जिन्हें उप रक्षा मंत्री बनाया गया है, ठीक है। संयुक्त राज्य अमेरिका में शीर्ष राजनयिक रूप में नियुक्त सऊदी अरब की पहली महिला राजदूत Reema bint Bandar Al Saud. Question number ten है, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया द्वारा शुरू किए गए स्वास्थ्य इम्यूनाइज्ड इंडिया अभियान के दूत कौन है? करीना कपूर खान, ऑप्शन डी। देखिए actress Kareena Kapoor Khan Serum Institute of India द्वारा शुरू किए गए स्वास्थ्य इम्यूनाइज्ड इंडिया अभियान की दूत हैं, option D Kareena Kapoor Khan. Netherland द्वारा दिए जाने वाले फ्यूचर फॉर नेचर 2019 पुरस्कार का प्राप्तकर्ता कौन नहीं है?
तो अल्बर्ट अर्नोल्ड गोर, ठीक है, ये नहीं है। ठीक है, देखिए दोस्तों, डॉक्टर दिव्या कर्नाड, फरनाड अब्राहम और Olivier Nsengimana future for nature 2019 पुरस्कार के तीन प्राप्तकर्ता हैं। ठीक है, ये तीनों को मिला है। ठीक है, और आपको बता दें कि नीदरलैंड में तीन मई को future for nature awards event के दौरान यह पुरस्कार दिया जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस गैर सरकारी संगठन यानी एनजीओ को वर्ष 2019 का लॉरियस स्पोर्ट्स फॉर गुड पुरस्कार मिला है? मिला ही युवा को। ठीक है, देखिए भारत के झारखंड के ग्रामीण क्षेत्र में काम करने वाली संस्था जो युवा को लॉरियस स्पोर्ट्स फॉर गुड पुरस्कार के लिए चुना गया और यह संस्था फुटबॉल के जरिए वंचित तबके से जुड़ी लड़कियों के जीवन में सुधार के लिए काम कर रही है। ठीक है, तो मिला है युवा को वर्ष 2019 का लॉरियस स्पोर्ट फॉर गुड पुरस्कार। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, किसे लॉरियस विश्व खेल पुरस्कार 2019 में sports women of the year का पुरस्कार दिया गया है? सिमोन बाइल्स को। देखिए दोस्तों, जिम्नास्ट सिमोन बाइल्स को साल की सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी का पुरस्कार दिया गया। उन्होंने विश्व चैंपियन में रिकॉर्ड प्रदर्शन करते हुए चार स्वर्ण, एक रजत और एक कांस्य पदक जीता था। ठीक है, तो मिला है लॉरियस विश्व खेल पुरस्कार 2019 में sports women of the year पुरस्कार किसे दिया गया? सिमोन बाइल्स को। क्वेश्चन फोर्टीन है, मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया के वर्तमान अध्यक्ष जयश्रीबेन मेहता, ऑप्शन सी। ठीक है, Jayashreeben Mehta. Question number fifteen है, सांस्कृतिक सद्भाव 2016 के लिए टैगोर पुरस्कार किसने प्राप्त किया है, किसे मिला है? राम सुतार को। ठीक है, ऑप्शन ए। ठीक है, देखिए दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने राजकुमार सिंहजीत सिंह और छायानाथ जो कि बांग्लादेश की सांस्कृतिक संगठन है और राज रामजी सुतार को 2014 का और 15-16 का टैगोर सांस्कृतिक सद्भाव पुरस्कार दिया है। तो 2014 किसको मिला है? राजकुमार सिंहजीत सिंह को। 2015 का मिला है छायानाथ जो कि बांग्लादेश की सांस्कृतिक संगठन है और 2016 का मिला है राम सुतार को। ठीक है, क्वेश्चन 16 है, कौन आईएएफ यानी इंडियन एयरफोर्स की पहली महिला फ्लाइट इंजीनियर बनी है? हिना जायसवाल, ऑप्शन ए। देखिए दोस्तों, भारतीय वायुसेना ने पहली महिला flight engineer flight lieutenant Heena Jaiswal को सेवा में शामिल कर लिया है। ठीक है, हिना जायसवाल। किसे 2018 के लिए अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ का वर्ष का पुरुष खिलाड़ी पुरस्कार से सम्मानित किया है?
आर्थन, आर्थर वॉन डोरेन को, ऑप्शन सी। क्वेश्चन एटीन्थ है, किस भारतीय महिला बैडमिंटन खिलाड़ी ने तिरासीवीं सीनियर राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप जीती है? साइना नेहवाल ने जीता है, ठीक है। साइना नेहवाल ने ओलंपिक रजत पदक विजेता पीवी सिंधु को हराकर तिरासीवीं सीनियर राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप में महिला सिंगल, सिंगल्स का जो खिताब जीता है, ठीक है, साइना नेहवाल। संयुक्त राष्ट्र के वर्तमान महासचिव कौन है? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट सिंपल क्वेश्चन है, एंटोनियो गुटेरस। संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान में महासचिव एंटोनियो गुटेरस। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सीबीडीटी। इसके नए अध्यक्ष बन गए दोस्तों प्रमोद चंद्र मोदी, ठीक है, ऑप्शन सी, सीबीडीटी, ठीक है। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बन गए हैं? प्रमोद चंद्र मोदी। भारत के चुनाव आयुक्त रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों भारत का चुनाव आयुक्त रूप में नियुक्त किया गया है ये सुशील चंद्र को, ऑप्शन ए, ठीक है, सुशील चंद्र को। किसे sport star S S life time achievement award दो हज़ार उन्नीस सम्मानित किया गया है? प्रकाश पादुकोण को, ठीक है, प्रकाश पादुकोण को। देखिए दोस्तों भारतीय क्रिकेट टीम के कैप्टन विराट कोहली को और स्पोर्ट्समैन ऑफ द ईयर के पुरस्कार से सम्मानित किया गया और अपने समय के मशहूर बैडमिंटन खिलाड़ी जो हैं प्रकाश पादुकोण को लाइफ टाइम अवार्ड से भी नवाजा गया है। 2019 के लिए किस नेता को अफ्रीकी संघ का अध्यक्ष चुना गया है? अब्देल फतेह अल सीसी, ठीक है। किस को पंजाब पुलिस का महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? पंजाब पुलिस महानिदेशक दिनकर गुप्ता, ऑप्शन ए, ठीक है, दिनकर गुप्ता। चलिए तो ये थे दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस नियुक्तियों से रिलेटेड। आई होप आपको पसंद आया होगा। तो प्लीज़ वीडियो लाइक करें, शेयर करें। यदि आपने पूरा क्वेश्चन सॉल्व किया है, मैंने आपको जो टाइम दिया था बीच बीच में, तो आप कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर जरूर लिखें। चैनल Subscribe कर लें, बेल आइकॉन जरूर प्रेस कर दें। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। नेक्स्ट आप किस टॉपिक वीडियो चाहते हैं वो भी हमें बताएं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आप अपना ध्यान रखें, आप स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत, ऑल द बेस्ट।